प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको आपकी जन्म कुंडली के लाभ भाव में जो राशि बन रही है उसका प्रभाव आपके जीवन काल में कैसा मिलेगा, आपके जीवन में धन हेतु ये राशि का प्रभाव आपको क्या स्थिति निर्मित करके देगा, आज इसकी जानकारी देने वाला हूं। इसके पूर्व तीन राशियों की चर्चा मैं कर चुका हूं, जिसमें मैंने आपको मेष राशि, वृषभ राशि और मिथुन राशि का प्रभाव लाभ भाव में बताया था। आज मैं आपको अगली तीन राशि कर्क राशि, सिंह राशि और कन्या राशि का प्रभाव लाभ भाव में बताने वाला हूं। अगर आपकी कुंडली में लाभ भाव में इन तीन में से कोई भी राशि है तो आप आज की वीडियो को ध्यानपूर्वक देखते रहे। हो सकता है कि आज मैं आपको जो प्रभाव बताऊं उसमें सामान्यतः कुछ परिवर्तन आ जाए, क्योंकि आपकी कुंडली में ग्रह अवस्था किस तरह की है उसकी चर्चा मैं यहाँ नहीं कर रहा हूं। लाभ भाव का स्वामी बलवान हो या अन्य ग्रह अवस्था और अच्छी बलवान हो तो धन हेतु जो कमजोरी आ रही होंगी वो कम होकर के मजबूत हो जाएंगी। तो ये सब का विचार न करते हुए केवल राशि का प्रभाव मैं आपको बता रहा हूं। आप ध्यानपूर्वक आज की वीडियो को देखिए, जिससे आपके जीवन पर इस लाभ भाव में बन रही राशि का प्रभाव आप समझ सके। आइए मैं एक एक करके आपको बताता हूं। सबसे पहले बात करते हैं, अगर लाभ भाव में कर्क राशि बनी हुई हो तो इसका कैसा प्रभाव पड़ता है। देखिए, कर्क राशि जब लाभ भाव में बनी होती है तो ऐसा व्यक्ति नौकरी करे या व्यापार करे, दोनों में ही अच्छा सफल होता है, दोनों से ही अच्छी मात्रा में धन अर्जित कर सकता है। लेकिन विशेष रूप से कहा जाए तो ऐसे व्यक्ति को व्यापार करना चाहिए, क्योंकि व्यापार से ऐसा व्यक्ति अधिक धन प्राप्त कर पाता है और व्यापार से जीवन में अधिक स्थिर हो पाता है। ये बात भी देखने को मिली कि ऐसे व्यक्ति के जीवन काल में आय एक जैसी नहीं रहती है, क्योंकि आप जानते हैं, मैंने आपको एक सूत्र बताया था कि कर्क राशि जहां पर बनी हो उसका प्रभाव जीवन में उतार चढ़ाव वाला होता है। तो ऐसे व्यक्ति के लाभ भाव में कर्क राशि होने से जीवन में धन लाभ जो होता है उसमें उतार चढ़ाव बनी रहती है। कभी अच्छी मात्रा में धन आता है तो कभी कम मात्रा में आता है, कुछ इस तरह का प्रभाव बढ़ता देखा गया। लेकिन फिर भी जीवन में ऐसा व्यक्ति धन अधिक कमाने के लिए प्रयास करते रहता है, इसलिए अच्छा धन प्राप्त होता रहता है। ये भी देखने को मिला कि ऐसा जातक अपना जो धन होता है उसे अपने घर परिवार के लोगों पर, अपने आसपास रहने वाले लोगों पर अधिक खर्च करता है। ऐसे व्यक्ति के जो मित्र आदि होते हैं उनकी संख्या भी ज्यादा होती है और अपने मित्र आदि पर ऐसा व्यक्ति धन का खर्च करता रहता है। कई बार तो ये भी देखने को मिला कि ऐसे व्यक्ति के लव अफेयर वगैरह ज्यादा हो जाते हैं तो अपने प्रेमी या प्रेमिका पर भी ऐसे व्यक्ति का धन का खर्च होता रहता है। बाकी फिर भी ये देखने को मिला कि ऐसा व्यक्ति सामान्य घर परिवार से निकल करके अपने जीवन काल में एक अच्छी स्थिति निर्मित कर लेता है, जीवन के मध्यावधि में आकर के सफल भी होता है और अच्छी मात्रा में धन अर्जित भी करता है। ये भी देखने को मिला कि ऐसा व्यक्ति हर चीज को मैनेज करने वाला होता है और ये भी संभव है कि ऐसा व्यक्ति राजनीति आदि के क्षेत्र में जुड़ जाए और वहां पर सफलता अर्जित करे, क्योंकि ऐसा व्यक्ति अपनी बातों से, अपने ज्ञान से सभी को प्रभावित कर लेता है और राजनीति आदि में भी जाता है तो वहां से भी ऐसा व्यक्ति अच्छा धन लाभ प्राप्त कर लेता है। ऐसा व्यक्ति अच्छा कूटनीतिज्ञ होता है। कई बार थोड़ा स्वार्थी हो जाता है, लेकिन फिर भी भाग्य भी ऐसे व्यक्ति का साथ देता है, इसलिए समय आने पर जब भी ऐसे व्यक्ति को धन की आवश्यकता होती है तो धन प्राप्त होता है। ऐसा व्यक्ति कई बार शेयर मार्केट में या लॉटरी आदि में भी ऐसा व्यक्ति पैसे लगाता है तो कई बार वहां से भी श्रेष्ठ मात्रा में धन प्राप्त होता देखा गया है। यानी कुल मिलाकर के लाभ भाव में कर्क राशि है तो एक कमी केवल कभी कभार उतार चढ़ाव बनी रहे इस तरह के प्रभाव वाली है, लेकिन धन आदि से ऐसा व्यक्ति परिपूर्ण होता है, अधिक मात्रा में एक से अधिक मार्ग से धन लाभ कमाता है और अपने जीवन में धन को लेकर के संतुष्ट होता है। अब इसके बाद अगर हम बात करें सिंह राशि की, तो जिनके भी लाभ भाव में सिंह राशि बनी होती है ऐसे व्यक्ति जीवन के हर एक क्षेत्र में सफल होते हैं। ऐसा कोई क्षेत्र नहीं जहां पर ये सफल नहीं हो सकते। और ये भी देखने को मिला कि ऐसे व्यक्ति के जीवन काल में जो आय के स्रोत होते हैं वो भी अच्छी मात्रा में होते हैं। अच्छे स्रोत या अच्छी मात्रा में ऐसे व्यक्ति को आय प्राप्त होती रहे, ये बात देखने को मिलती है। ऐसा व्यक्ति व्यापारिक गुणों का होता है, व्यापारिक गुण से परिपूर्ण होता है और राजनीतिज्ञ भी होता है ऐसा व्यक्ति, यानी हर चीज को किस तरह मैनेज करना है, किस तरह से कौन से कार्य को करना है, उस प्रकार करता है। एक तरह ये भी बोल सकते हैं कि ऐसा व्यक्ति हर परिस्थिति में ढलने वाला होता है, हर परिस्थिति के अनुसार अपने रंग को बदलने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं कि ऐसा व्यक्ति कोई धोखेबाज होता है या बहरूपिया होता है। अन्य लोग समझते हैं इसे बहरूपिया, लेकिन ऐसा व्यक्ति आंतरिक रूप से अगर देखें तो सादगी पसंद होता है। अन्य भले कुछ भी सोचे, अन्य इसको बहरूपिया बोले, लेकिन ऐसा व्यक्ति सादगी पसंद होता है और बुद्धिमान होता है, बहुत तेज बुद्धि वाला होता है और इसीलिए अपने कार्य को करने के पहले ही ऐसा व्यक्ति ये देख लेता है, ये सोच लेता है कि उसमें कितना लाभ होने वाला है, कितनी हानि होने वाली है, दोनों का मैनेजमेंट करके फिर कोई कार्य में आगे बढ़ता है और इसी से जीवन काल में सफल भी होता है। ये भी देखने को मिला कि ऐसे व्यक्ति का स्वभाव बहुत मृदु होता है, वाणी मीठी होती है और बोलने में तो ऐसे व्यक्ति को कोई हरा नहीं सकता, यानी बोलने में कोई इसका हाथ नहीं पकड़ सकता, बहुत तेज होता है, अपनी बातों से अपने हर कार्य को बनवा लेने वाला होता है। सरकारी क्षेत्रों में अच्छी पेट हो ऐसे व्यक्ति की, शासन प्रशासन के जो उच्च वर्गीय लोग हैं उनसे अच्छी पकड़ होती है और वहां से भी जुड़े कोई भी काम क्यों ना हो आसानी से निकाल लेता है। तो ये इसकी वाणी का प्रभाव होता है, इसकी बुद्धिमत्ता का प्रमाण होता है। साथ ही ये भी देखने को मिला कि जैसा मैंने कहा कि जीवन के हर क्षेत्र में सफल होता है, यानी ऐसा व्यक्ति नौकरी करे तो, व्यापार करे तो, राजनीति में जाए तो सफल होता है, अपनी मेहनत से, अपने गुण से प्रसिद्धि प्राप्त करता है। और ये भी देखने को मिला कि जीवन में कभी भी एक ही स्रोत से आय नहीं प्राप्त करता, जीवन में इनके पास एक से अधिक मार्ग से धन लाभ के स्रोत होते हैं और अनेकों मार्ग से ये धन प्राप्त भी करता है, अच्छा धन अर्जित भी कर लेता है। कई बार ये देखने को मिला कि जो दुनिया वाले लोग होते हैं, आसपास के जो लोग होते हैं, वो ऐसे व्यक्ति को भोगी और विलासी समझते हैं कि ये तो भोग विलास करने वाला, अपने सुखों पर व्यर्थ का खर्च करने वाला है। लेकिन वास्तविकता में अगर देखें तो जैसा मैंने कहा, ऐसा व्यक्ति आंतरिक रूप से सादगी पसंद होता है, ठीक है, अपने सुख आदि पर खर्च करता है, लेकिन ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में होता है कि व्यय व्यर्थ की चीजों में न किया जाए। अपने सुखों पर हो रहा है एक बारी के ठीक है, लेकिन व्यर्थ की चीजों में न किया जाए। और इसी कारण से ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में अच्छा धन संग्रह करने का भी विचार करता है और धन संग्रह भी कर लेता है, और जिसके कारण आवश्यकता पड़ने पर धन की स्थिति ऐसे व्यक्ति की पूरी होती रहती है। यह है कि जीवन में से जितने भी धन की आवश्यकता पड़े, जब भी पड़े, व्यवस्था किसी न किसी प्रकार से ऐसा व्यक्ति कर ही लेता है। तो ये अवस्था निश्चित ही अच्छी है और निश्चित ही ऐसे व्यक्ति को धन आदि अपने जीवन काल में संतुष्टिपूर्ण एक अच्छी मात्रा में प्राप्त हो जाता है। इसके बाद अगर बात करें कन्या राशि की, अगर आपकी लाभ भाव में कन्या राशि बनी हुई है तो ये कैसा प्रभाव देता है? देखिए, ऐसे व्यक्ति के बारे में अगर कहना हो तो ऐसे व्यक्ति बेहद मेहनती होते हैं, दूरदर्शी स्वभाव के होते हैं और सबसे प्रमुख बात है कि त्वरित निर्णय लेने की अभूतपूर्व क्षमता इनमें जन्मजात विकसित होती है। यानी तुरंत किसी भी परिस्थिति में तुरंत कैसे कोई निर्णय लेना हो, कितने अच्छे निर्णय लेना हो, वो कोई को इनसे सीखना चाहिए। हर परिस्थिति में अपनी बुद्धिमत्ता से कुछ ऐसा कार्य कर जाते हैं जिससे अन्य लोग चौंक जाते हैं। अन्य इनकी काबिलियत पर कोई शक करते हैं तो ये दिखाते हैं कि कितने इनके अंदर गुण है। ये बात इनके स्वभाव में अधिक देखने को मिली। और ये बात भी है कि इनको सदैव कुछ न कुछ करने की धुन संभाल रहती है, मतलब कुछ न कुछ करते रहेंगे, खाली बैठेंगे नहीं ये। और कुछ न कुछ करते रहने से ही इनकी अधिक सोचने की प्रवृत्ति भी आ जाती है और ये सोचते सोचते ही अपने जीवन काल में अपने बुद्धिमत्ता से ही, अपने सोच विचार से ही एक अच्छी स्थिति प्राप्त कर लेते हैं। क्योंकि ये बात है कि ये अपने जीवन काल में सभी कामों को सोच विचार करके करते हैं। कुछ बार ये देखने को मिला कि जल्दीबाजी भी कर जाते हैं, लेकिन आप ये बोल सकते हैं कि कई बार अब जल्दीबाजी ज़्यादा ही कर ली जाए तो नुकसान होता है, लेकिन फिर भी जैसा मैंने कहा कि सोच विचार करके ही जल्दीबाजी करते हैं, इसलिए इनके सभी कार्य बन जाते हैं। और नहीं भी बने तो ये अपने प्रयास से, अपने जुगाड़ से, अपनी मेहनत से उसे किसी न किसी प्रकार से बना ही लेते हैं। ये इनके स्वभाव में होता है, इनकी मेहनती होते हैं और जो ठान लिया उसको करके दिखाने का स्वभाव होता है, इसलिए सभी कार्यों को ये बनवा ही लेते हैं, नहीं तो स्वयं से ही बना लेते हैं। जीवन काल में ये भी देखने को मिला कि जो आय का स्रोत होता है वो एक नहीं होता, एक से अधिक मार्गों से ये अपनी आय प्राप्त करते रहते हैं। फलतः जीवन में देखने को मिला कि जो इनकी धन की आवश्यकता होती है इनके जीवन काल में, उसको ये पूरी अवश्य कर लेते हैं। अपने जीवन काल में जितना धन ये चाहते हैं उतना अर्जित कर ही लेते हैं। आ, ये बात जरूर देखने को मिली कि लेकिन जो घर परिवार के लोग होते हैं या परिवार आदि वाले बोलिए या फिर भाई आदि बोलिए, उनसे भी कोई विशेष इनको जो लाभ मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता। बल्कि ये देखने को मिला कि घर परिवार के जो अन्य लोग होते हैं, और ये भी बोल सकता हूँ कि दोस्त मित्र आदि भी जो अन्य लोग होते हैं वही इनसे लाभ उठाते रहते हैं। क्योंकि जैसा मैंने कहा कि इन्होंने जो ठान लिया उसको तो करके दिखाएंगे, तो किसी और के लिए काम के लिए भी यही होता है कि किसी और का कोई काम इन्होंने ठान लिया कि ये करके दिखाना है तो उसे करके दिखाने का प्रयास करते और पूरा करके ही दम लेते हैं। तो इसीलिए अन्य लोगों पर इनका मतलब धन अन्य लोगों के इनके यूज में आ जाता है। स्वयं कई बार इतना उपयोग अपने धन का नहीं कर पाते, इतना भोग उस धन का नहीं कर पाते, ये बात देखने को मिली। यहाँ ये भी बोल सकते हैं कि इनके स्वभाव में ये जरूर होता है कि चलिए अन्य आदि पर खर्च हो जाए, अन्य परिस्थिति पर खर्च हो जाए, लेकिन फिर भी प्रयास करते रहते हैं कि किसी भी प्रकार से, किसी भी मार्ग से, किसी भी स्थिति से धन को संग्रह करना है, धन को बचाना है, ताकि भविष्य की स्थिति में ये उसका उपयोग कर सके। क्योंकि जैसा मैंने कहा कि ये दूरदर्शी स्वभाव के होते हैं, तो भविष्य की आवश्यकता को ध्यान में रखकर वर्तमान में ही धन संग्रह करने का प्रयास करते हैं। और धन संग्रह करने में देखने को मिला कठोर परिश्रम से ये धन अर्जित भी कर लेते हैं और धन को बचा भी पाते हैं, संग्रहित भी कर पाते हैं। और जैसा मैंने कहा कि घोर परिश्रम से परिश्रम कई बार अधिक करना पड़ता है, लेकिन यह है कि अपने परिश्रम से जीवन काल में अच्छी सफलता अर्जित कर पाते हैं और न केवल सफलता बल्कि अच्छा धन भी अर्जित कर पाते हैं। राजनीति के क्षेत्र में भी अगर ऐसे लोग जाते हैं तो कोई कमी नहीं देखने को मिली, बल्कि ये भी देखने को मिला कि राजनीति के क्षेत्र में जाकर के भी वहां सफल भी होते हैं और अच्छी मात्रा में धन लाभ भी ये प्राप्त कर पाते हैं। तो इस तरह का प्रभाव होता है जब लाभ भाव में बनी हुई हो वृश्चिक राशि। तो प्रिय दर्शकों, आपकी कुंडली में अगर इन तीन में से कोई सी राशि है तो क्या जो मैंने आपको आज बातें बताई आपके जीवन से कितनी मिलती है, आपके जीवन पर कितना इसका प्रभाव मिलता नजर आता है, वीडियो में कमेंट करके बताइए, जिससे अन्य को भी इससे लाभ हो सके। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए अन्य राशियों का प्रभाव मैं आपको बताऊंगा। सोमवार वाली वीडियो में आगे के तीन राशियों का प्रभाव आपको मिलेगा, उसे देखने के लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहिए, जिससे आपको आगे की भी जानकारी मिलती रहे और ऐसी ही रोचक वीडियो मिलती रहे। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।